हेलो एवरीवन, आज हम इस video में बात करेंगे lucent vividh के कुछ और इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं उनको देखने वाले हैं। तो इस video में दो तीन टॉपिक हम कवर करेंगे, इस video के साथ एंड तक बने रहिए। और अगर आपने इससे पहले वाले वीडियोस को नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इस video में सबसे पहले हम देखेंगे कि विश्व के जो कुछ अन्य प्रमुख संगठन हैं जैसे डब्ल्यू टी ओ हो गया, ओपेक हो गया, नाटो हो गया, ये सभी हम लोग देखने देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला यहाँ पे विश्व व्यापार संगठन, जिसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं, और इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी गैट के स्थान पर, जी ए डबल टी गैट के स्थान पर इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर पड़ता है? जिनेवा में। सबसे पहला प्रश्न आपसे यही पूछा जाता है कि डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ पर है, इसकी स्थापना कब की गई थी। ठीक है, अब इससे जुड़े कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जैसे कि विश्व व्यापार संगठन विभिन्न परिषदों और समितियों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े अट्ठाईस समझौते को लागू करता है। यानी कि व्यापार है तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े अन, उन अट्ठाईस समझौतों को लागू करता है जिन्हें उरुग्वे दौर की वार्ता में शामिल किया गया था। और उन्नीस सौ चौरानवे में मोरक्को में मार्का, मार्का केस में पारित किया गया था, यानी मोरक्को में मार्का केस में पारित किया गया था इन समझौतों को। नवंबर दो हज़ार एक में दोहा सम्मेलन में चीन को इसका सदस्य बनाया गया। इस चीज़ को ध्यान रहेगा कि पूछा जा सकता है कि डब्ल्यू टी ओ का जो सदस्य चीन बना कब, तो दोहा सम्मेलन में बना था दो हज़ार एक में। और विश्व व्यापार संगठन का जो प्रथम मंत्रीय सम्मेलन हुआ वो सिंगापुर में हुआ था। इसकी स्थापना भी सिंगापुर में ही हुई थी एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। और इसकी जो प्रथम सम्मेलन हुआ वो आपका दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। वर्तमान में इसके महानिदेशक कौन है? तो नांगोजी ओकोंजो इवेला नाइजीरिया के हैं, तो इन्हें याद रखेंगे। और डब्ल्यू टी ओ की पहली महिला जो कि अध्यक्ष के रूप में भी कह सकते हैं इवेला है। ठीक है, और वर्तमान में इसमें जो कि एक सौ चौंसठ देश हैं। और ये भी ध्यान रखिएगा कि भारत इसका संस्थापक सदस्य है। जब गैट की स्थापना हुई थी तब से ही भारत इसका संस्थापक सदस्य है। अब इसके बाद आता है यूरोपीय संघ। यूरोपीय संघ एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को यूरोप के इनर सिक्स, इनर सिक्स कहे जाने वाले छह देश France, Germany, Italy, Belgium, Netherland और लग्जमबर्ग द्वारा रोम की संधि के माध्यम से यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई। इसी संगठन को बाद में यूरोपीय संघ का नाम दिया गया, यानी यूरोपीय आर्थिक समुदाय जो था इसी को बाद में यूरोपीय संघ का नाम दिया गया। इसकी स्थापना मास, मास्ट्रिच नीदरलैंड में की गई थी। मास्ट्रिच नीदरलैंड में की गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। मुख्यालय ब्रुसेल्स में, यानी यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम के ब्रुसेल्स में स्थित है।
और यूरोपीय संघ के सदस्य जो देश है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यूरोपीय संघ के सदस्य देश यहाँ पे इसमें शामिल है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि 1 जुलाई 2013 को क्रोएशिया शामिल हुआ था। ये पूछा जाता है कि क्रोएशिया यूरोपीय सदस्य, यूरोपीय संघ का सदस्य कब बना, तो 2013 में बना था। हेलो एवरीवन, मैं आपको छोटा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। देखिए, अफसरों की अग्नि परीक्षा टेक्स्ट बुक के तरफ से आ गई है और अगर आप सोच रहे हैं कि ईयर, ईयरली टेक्स्ट बुक पास लेने की, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे इस कूपन कोड का यूज़ करते हैं ZONE, तो आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। जो प्राइस आपको 299 मिल रही थी वो सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा 270 में। और ये आपका ईयरली पास होगा, यानी कि पूरे एक साल तक आप इसको यूज़ कर पाएंगे पूरे अच्छे तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस अफसर की अग्नि परीक्षा ईयरली टेक्स्ट बुक पास को अभी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे इस कूपन कोड को इस्तेमाल कर लीजिएगा ZONE, 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ, सबसे ऊपर में आपको लिंक मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके वहाँ पे जा कर के आप इसको बाई कर सकते हैं। बाई करने से पहले वहाँ पे आपको कूपन का ऑप्शंस मिलेगा, अप्लाई कर लीजिएगा, 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि 1 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को स्वतंत्र यूरोपीय जो मुद्रा संस्था की स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में यूरोपीय मुद्रा संस्था की स्थापना की गई थी। यूरो, संयुक्त यूरोपीय मुद्रा यूरो का जो चलन तथा संचालन पर नियंत्रण रखने के लिए जून उन्नीस सौ अंठानवे में फ्रैंकफर्ट जर्मनी में यूरोपीय सेंट्रल बैंक की स्थापना की गई। यानी यूरोपीय सेंट्रल बैंक की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में। क्यों? यूरो के चलन और संचालन पर नियंत्रण करने के लिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं 1 जनवरी 2002 ईस्वी से यूरो का चलन प्रारंभ हुआ था। यानी यूरो कब से स्टार्ट हुआ? 2002 से चलन स्टार्ट हो गया। यूरोपीय संघ में वर्तमान में 27 देश हैं, 27 देश हैं जिसमें से 19 देशों ने, 27 में से 19 देशों ने यूरो मुद्रा का, आ, यूरो मुद्रा को अपनाया है और बाकी जो 8 देश हैं वो अपनी अपनी मुद्रा अपनाए हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का जो मुख्यालय है वो जिनेवा में पड़ता है। और इसके साथ ही साथ ऊपर में और भी दो पॉइंट्स हैं जिन्हें याद रखना है। यूरोपीय कमीशन का मुख्यालय ब्रुसेल्स में, यूरोपीय पार्लियामेंट का मुख्यालय लग्जमबर्ग में। ये दोनों हमेशा पूछा जाता रहता है, तो दोनों को याद रखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी जिसकी स्थापना 1975 में की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस, यानी कि फ्रांस के पेरिस में स्थित है। और अब इम्पॉर्टेंट आता है नाटो। नाटो का फुल फॉर्म याद रखिएगा, पूछा जाता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तर अटलांटिक संगठन जो गठबंधन है, इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को की गई थी, जिसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में, बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में स्थित है।
ठीक है। और अगर हम बात करें इसमें जो नवीनतम सदस्य हैं वो देखिए, मॉन्टेनेग्रो 5 जून 2017 को शामिल हुआ और मैसेडोनिया 2019 में शामिल हुआ था, इसके नवीनतम सदस्य। उन्नीस सौ उनचास में गठन के समय नाटो की सदस्य संख्या कितनी थी? 12, यानी कि 12 सदस्यों के द्वारा मिलकर के इसका गठन किया गया था। और 12 सदस्य देश, यहाँ पे जो स्टार लगा हुआ है बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क, फ्रांस, इन 12 देशों के नाम आप देख सकते हैं। और नाटो के अंग की बात करें तो नाटो का 4 अंग है, आप यहाँ पे देखिए, परिषद, प्रतिरक्षा समिति, उप परिषद और सैनिक समिति। तो ये नाटो के 4, आ, जो कि अंग है। इसके बाद हमारा आता है नेक्स्ट पॉइंट, एशियाई विकास बैंक। एशियाई विकास बैंक जिसको एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को 31 सदस्यों के साथ की गई थी। 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी की स्थापना की गई, जिसका मुख्यालय फिलीपींस के शहर मनीला में स्थित है। इसके 3 प्रतिनिधि कार्यालय हैं, टोक्यो, फ्रैंकफर्ट और वाशिंगटन डीसी में 3 प्रतिनिधि कार्यालय हैं। इसके बाद नेक्स्ट वन बनता है आसियान। आसियान तो देखिए आसियान का full form association of South East Asian nation इसका होता है। आसियान का पूरा नाम दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ, जिसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। उस समय इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड ने इसका गठन किया था, यानी कि संस्थापक सदस्य थे। वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 10 है। आसियान का केंद्रीय सचिवालय जकार्ता यानी इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में स्थित है। और यहाँ पे देखिए भारत के संबंध में कुछ पॉइंट्स है कि 24 अगस्त 1996 को भारत को आसियान का पूर्ण संवाद सहभागी बना लिया गया था, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। और अब है बारी सार्क की। सार्क यानी कि जिसको दक्षेस के नाम से भी जाना जाता है। सार्क का फुल फॉर्म याद रखेगा, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। सार्क की स्थापना 7 से 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को की गई थी, ठीक है। जनरली 8 दिसंबर ही था, 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को की गई थी। और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 8 है, जिसका नवीनतम सदस्य अफगानिस्तान है। सदस्य देशों के नाम आप देख सकते हैं। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पिचासी ढाका में हुआ था। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आता है ग्रुप 8, जिसको वर्तमान में जी सेवन के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना 1975 में फ्रांस के द्वारा की गई थी। इस, इसके सदस्य देश हैं Canada, America, Britain, France, Germany, Japan, Italy और रूस। और अब वर्तमान में बात करें तो इसमें रूस शामिल नहीं है, ठीक है, रूस इसमें अंतर्गत अब नहीं आता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इस वर्तमान इसमें देखिए यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि 20 से 22 जून उन्नीस सौ संतानवे को अमेरिका के शहर डेनवर संपन्न जी सेवन के शिखर सम्मेलन में रूस, रूस को जी सेवन का सदस्य बनाया गया, तभी जाकर के जी एट बना था। और मार्च 2014 में, मार्च 2014 में रूस को जी एट से निलंबित कर दिया गया, ठीक है। तो रूस 2014 से ही बाहर है इसके, इस ग्रुप से। इसके बाद आता है अरब लीग। अरब लीग में ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है, इसका स्थापना और इसका मुख्यालय याद रखिए। अरब लीग का स्थापना 1945 काहिरा, जो कि मिस्र का राजधानी काहिरा में स्थित है। उसके बाद आता है हमारा ओपेक, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपेक का फुल फॉर्म याद रखिएगा, organisation of petroleum exporting countries, OPEC कहा जाता है। इसकी स्थापना 1960 में बगदाद में की गई थी, जिसका मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में स्थित है। इसके संस्थापक सदस्य थे ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला, यानी कि इसके पांच सदस्य जो थे संस्थापक सदस्य थे। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला पॉइंट है रेड क्रॉस। रेड क्रॉस के अंतर्गत देखिए इसकी स्थापना पूछा जाता है अठारह सौ तिरसठ, हेनरी ड्यूरेंट यानी जिनेवा में, इसकी मुख्यालय मतलब जिनेवा में स्थित है। और इसको तीन बार नोबेल पुरस्कार मिला है, शांति का नोबेल पुरस्कार 1917, 1944, 1963, ये इंपॉर्टेंट रहेगा एकदम वीवीआई, ठीक है। पूछा जाता है कि कितनी बार मिला है, तीन बार मिला है, कब कब मिला है ये भी याद रहेगा, सत्रह, चौवालीस, उन्नीस सौ तिरसठ में मिला है। और प्रत्येक वर्ष आठ मई को हम लोग रेड क्रॉस दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इसके बाद आता है गुट निरपेक्ष आंदोलन, जिसको नाम के नाम से जानते हैं। गुट निरपेक्ष देशों का पहला शिखर सम्मेलन 1961 के बेलग्रेड में हुआ था। बस इससे हमेशा यही प्रश्न पूछा जाता है। और इसका जो सचिवालय वो काठमांडू में स्थित है, ये ध्यान रखिएगा। नाम से सिर्फ और सिर्फ एक प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है, पहला शिखर सम्मेलन 1961 बेलग्रेड में हुआ था। चलिए इसके बाद हमारा लास्ट बनता है ब्रिक्स। देखिए 2009 में ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन ने एक नए आर्थिक संगठन ब्रिक बनाया था। ब्रिक की स्थापना की थी 2009 में। इसका प्रथम शिखर सम्मेलन 16 जून 2009 को रूसी शहर कहाँ पर हुआ था? एकेट्रिनबर्ग, एकेट्रिनबर्ग में हुआ था, रूस के शहर है एकेट्रिनबर्ग में। 15 अप्रैल 2010 में ब्राज़ीलिया में हुए इसके दूसरे सम्मेलन, दूसरे सम्मेलन में दक्षिण अफ्रीका को इसके सदस्यता प्रदान करने की सहमति बनी और तब जाकर के इसको दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने के बाद इसका नाम ब्रिक्स पड़ा, यानी कि ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका को आ, मतलब किया गया। चौदह अप्रैल 2011, चौदह अप्रैल 2011 को राज्य चीन यानी चीन देश में हुए ब्रिक्स के तीसरे सम्मेलन में दक्षिण अफ्रीका पहली बार शामिल हुआ। तो ये चीज़ याद रखना है। और यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि 15 से 16 जून सॉरी जुलाई 2014 के फोर्टालेजा, फोर्टालेजा कहाँ पर है? ब्राज़ील सम्मेलन में ब्रिक्स बैंक, जिसको हम लोग वर्तमान में नेशनल डेवलपमेंट बैंक एनडीबी के नाम से भी जानते हैं, इसकी स्थापना की सहमति बनी थी। और इस प्रस्तावित बैंक का मुख्यालय चीन शंघाई में शहर में होगा, ये भी बात कही गई थी। और जब इसकी बैंक की स्थापना की गई 2014 में, तो इसके आ, मतलब जो अध्यक्ष बनाए गए थे वो भारत के थे के वी कामत। लगभग छः वर्षों तक इस प्रस्तावित बैंक का यहाँ पे देख सकते हैं कि शुरुआती छः वर्षों तक इसकी अध्यक्षता भारत के पास रही, यानी भारत के अध्यक्ष के वी कामत इसके अध्यक्ष रहे। और तब जा कर के अब इसके वर्तमान में अगर अध्यक्ष की बात करें तो मार्कोस पैड्रो और ट्राइजो, ये आप नाम याद रखिएगा, मार्कोस प्राडो ट्राइजो, ये ब्राज़ील के हैं, वर्तमान में इसके अध्यक्ष। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। चलिए, और ये चीज़ तो मैंने आपको कल बताया था वीडियो में। इसके बाद हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक है कि समकालीन संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय जो वर्ष है वो, जैसे इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो आपको याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया गया था 2015 को। अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश और प्रकाशीय तकनीक वर्ष जो घोषित किया था 2015 को। अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष 2016 को घोषित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट था सतत पर्यटन विकास वर्ष। सतत पर्यटन विकास वर्ष 2017 में जो कि अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट था कि रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, ये इंपॉर्टेंट रहेगा 2019 में। ठीक है, रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2019 में। पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2020 में। पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब? 2020 में। पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2020, रासायनिक तत्वों के आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2019। नर्स एवं दाई का जो अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाया गया वो 2020 को घोषित किया गया था। तो 2020 में यहाँ पे देख सकते हैं दो था, पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, नर्स एवं दाई का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। इसके बाद यहाँ पे आप फलों एवं सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष याद रखिए 2021 और बाल श्रम उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021, ये दोनों 21 है। और अंतर्राष्ट्रीय बाजरा दिवस, सॉरी दिवस नहीं वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष ये भारत की सिफारिश पर 2023 को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मतलब मनाने की घोषणा की गई है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो देखिए आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये दोनों टॉपिक अच्छा लगा होगा, और अगर आपने इससे पहले वाला टॉपिक नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। इसके बाद बाकी के जो टॉपिक हैं वो भी हम कवर करेंगे धीरे धीरे। बस ये एंड तक वीडियो के साथ बने रहिए, अच्छे तरीके से सारे वीडियो को फॉलो करिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.